आइए अब हम आपको बताते हैं कि शनिदेव ढैया के साथ, शनि की जो ढाई वर्ष की ढैया होती है उसके साथ क्या-क्या करते हैं। ढैया आपको किस प्रकार से शुभ या अशुभ फल देती है। एक ऐसी भी राशि है जिसके लिए शनि महाराज बहुत कुछ सौगात लेकर के आए, अभी हम बताने वाले हैं। पहले ढैया के बारे में जानिए आप। वर्तमान समय में जब धनु राशि में 26 जनवरी 2017 को शनि का प्रवेश हुआ है तो मीन राशि पर ढैया और कर्क राशि पर ढैया, अर्थात शनि अपनी खास तौर पर राशि से जब चौथे और आठवें में आते हैं, माफ कीजिएगा हम थोड़ा सा उल्टा बता गए, जब चौथे आते हैं अर्थात कन्या वालों की ढैया इस समय चल रही है और इसके अलावा वृषभ राशि वालों की ढैया चल रही है। क्षमा चाहेंगे, हम थोड़ा सा उल्टा बता गए। तो कन्या और वृषभ ये दो राशि वालों के लिए शनि किस प्रकार का सौगात देंगे। सबसे पहली चीज, आपको अगर अब तक स्थानांतरण का सुख नहीं मिला था तो ये बहुत पॉजिटिव सुख देने जा रहे हैं आपके जीवन में। आपके मनचाही जगह पर अब आने की गुंजाइश आने वाले एक से सवा वर्ष के अंदर में बनी रहे, जिसमें से 25 अगस्त के बाद ये घटना कभी भी घट सकती है जब शनिदेव मार्गी हो। ये स्थिति कभी भी घट सकती है। तो अगर आपकी राशि कन्या है या आपकी राशि वृषभ है तो आप तैयार रहिएगा इस सकारात्मक परिवर्तन के लिए। तो ढैया इस समय जिसकी भी चल रही है दोनों के लिए ये बेहद शुभ रहेगा कैरियर के लिहाज से, लेकिन अशुभ भी रहेगा वह स्वास्थ्य की दृष्टि से है। तो अगर आपकी उम्र, आपकी अवस्था 50 प्लस पर है तो ब्लड प्रेशर आपका बढ़ सकता है, हार्ट अटैक की संभावना बन सकती है, बाईपास की संभावना प्रबल बन सकती है। ये संभव है अगर आप 50 प्लस की एज में, आप शुगर के मरीज हैं, डायबिटिक हैं, आप बीपी के मरीज हैं, ब्लड प्रेशर हाई रहता है, तो सावधान रहिएगा, मामला गड़बड़ है। यदि आपके महादशानाथ भी वृषभ या कन्या राशि में बैठे हैं तो भी ये संभावना शत प्रतिशत बनी हुई है। ध्यान दीजिएगा, महादशानाथ हो सकता है कि आपकी शुक्र की महादशा चल रही हो और शुक्र आपकी कुंडली में कन्या राशि में अर्थात छह नंबर में या दो नंबर में बैठे हो, खतरा, जबरदस्त खतरा। आगे हम बताएंगे कि धनु राशि वाले आखिर क्यों रहे सावधान। इससे पहले जान।